आगे निकल चुके हैं। ये रहा हरीश जो कि हमारी वीडियो बना रहा है अभी। बस ये पास क्रॉस करने के बाद हम पहुंचेंगे टॉप पे जोत, फिर उसके बाद आगे पांगी की ओर निकलेंगे। बट आज इधर आगे भंडारा है जोत में, वो ग्रहण करेंगे और फिर आगे जाएंगे। तो भाई साहब हमारी अल्टो का मॉडल है दो हज़ार पाँच और ये ऑफ रोडिंग में इतनी दमदार चल रही है ना, क्या ही बताऊँ आपको। ये देखो रोड की कंडीशन देखो, बट अल्टो नहीं मारने वाली। उससे पहले ये ग्लेशियर आ चुका है, देख सकते हो। जब हम लास्ट टाइम ही आए थे तो ये सारा बर्फ से बर्फ़ से लदा हुआ था। देखिए अभी तो कुछ ज़्यादा बर्फ़ नहीं है, बस ये पहला ग्लेशियर आया बीच बीच में है। बट आप रोड चेक करो इधर का, अरे बाप रे बाप, ये बात ये ये फिदा। तो भाई ये हम सारा पास निकल के आगे आगे, ये देखो वो जो सामने रोड दिख रहा है ये सारा क्रॉस करके आए हम। और अभी वो सामने एक मंदिर है और उधर आज भंडारा भी है। क्या हुआ? पूरा सामने मंदिर, इस मंदिर में जाएंगे हम। तो वही साहब इधर थोड़ी चढ़ाई ज़्यादा आ गई थी जो हमारी अल्टो फंस चुकी है। अभी थोड़ा सा इसको धक्का लगाएंगे। जान दो जान दो जान दो जान दो जान, पत्थर लगाओ पत्थर लगाओ। तो भाई अभी हम इससे आगे डेंजरस रूट पे जाएंगे, किल्लर किल्लाड़ का जो है पांगी से आगे, बट ये भी उससे कुछ कम नहीं है ये भी। अरे वाह, जब हम ये मोड़ क्रॉस करेंगे ना, इसके आगे का अलग ही नज़ारा होगा। तो इधर भंडारा चल रहा है बहुत अच्छा, तो अभी इधर भोजन करेंगे। सच पास जान दो उसको, उससे आगे लगा दो।
मैं सोच रहा हूँ इधर ठीक है।
हाँ इधर ठीक है।
है ना?
ओए कौन सा मंदिर है हरीश? काली माता का। और भोलेनाथ का और काली माता जी का मंदिर है इधर, और इधर आज भंडारा चल रहा है। बस ये हम अभी हमने सच पास क्रॉस कर लिया ना, अभी हम ये करंटली सच पास में हैं प्रॉपर। जय माता काली। वेड़ बकरियां देखना कैसे उछल उछल के जा रही है। Jump jump jump, wow, jump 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 jump, अपनी मर्जी से जंप करती है। अभी हम ये सच पास क्रॉस कर रहे हैं, वो देख सकते हो आप नीचे डाउन में जाएंगे और आगे फिर पांगी। फोन रह गया था मामा, ऊपर से शॉर्टकट मार के नीचे आ गया था।
मामे बड़ी स्पीड है यार, गाड़ी से तेज है।
तो हमारे अर्जुन जी और समर जी पहुंच चुके हैं इस लेक के पास। तो इधर थोड़ी अभी हम फोटोग्राफी करेंगे। ओ जय हो जी, पहाड़ तो देखो आगे, काफी सुंदर व्यू है इस झील के किनारे। ये देखो आगे का रास्ता ये है हमारा मोस्ट डेंजरस रूट। अब भाई अभी हमें इस रूट पे दिल्ली के कुछ लोग मिल गए हैं, उनके साथ जा रहे हैं अभी। और ये देखो रोड देखो भाई, एक नंबर है भाई, फुल फोटोग्राफी कर रहा है। अभी हम सच पास क्रॉस करके आ चुके हैं। ये देखो इधर के रोड का नज़ारा, अच्छा काफ़ी खूबसूरत है। तो अभी हमने सच पास क्रॉस कर लिया है, बस पंद्रह बीस किलोमीटर के बाद हम पांगी पहुंचेंगे, है ना भाई। फुल ऑफ रोडिंग चल रही है हमारी अल्टो की कल से। ठीक है भाई, ये देखो पहाड़ों का नज़ारा। अभी पहले हम इनके हाइट पे लेवल के थे पूरे, अभी हम नीचे की ओर आ चुके हैं। देखो अभी वो डाउन में जाएंगे, वो जो सामने रोड दिख रहा है आपको, काफ़ी खूबसूरत पास है ये सच पास। अभी हम इस लोकेशन पे पहुंचे हैं, ये देख सकते हो आप इधर की वादियों का नज़ारा। और इधर ये कैंपिंग साइट है ये सच पास के बाद। तो फिलहाल अभी हम इधर रुकेंगे, थोड़ा चाय वाय पियेंगे और फिर निकलेंगे आगे की ओर। इधर से पांगी हमें पड़ेगा तीस किलोमीटर। तो अभी इधर बैठते हैं थोड़ी देर और फिर निकलते हैं आगे पांगी की ओर।
तो इससे आगे अभी हमारा dangerous road स्टार्ट हो चुका है। ये देख सकते हो आप कितना खतरनाक रोड है इन चट्टानों के बीच। भाई ये सच पास और पांगी के बीच का रूट है, ये देख सकते हो आप कितना खतरनाक रोड है। वो नीचे जाएंगे हम, वो जो सामने डाउन है रोड। तो ये देखो भाई अभी हम ऐसे कुछ पहाड़ क्रॉस कर रहे हैं, बहुत ही डेंजरस। तो भाई सब ये कोयले वाला पहाड़ है, ये देखो करो। ये अभी हम गिर गए थे पता। अभी हम पांगी से बीस किलोमीटर पीछे पहुंचे हैं। तो इधर का कुछ ऐसा व्यू है, ये देख सकते हो आप, पत्थरों की चट्टानें हैं। और ये देखो नीचे पुराने टाइम की गुफा है, ये देखो, ये देखो, रुको रुको, ये देखो भाई पुराने टाइम की राजाओं की गुफा है ये। तो भाई साहब ऐसे कुछ पहाड़ आ गए हैं अभी, dangerous road है ये देखो, कहीं कोयले के पहाड़ कहीं कुछ। और ये देखो इधर मस्त वादियाँ। अभी हम काफ़ी ग्लेशियर से नीचे आ गए हैं। और ये देखिए आगे का नज़ारा भाई, बहुत ही खतरनाक रोड है, अलग अलग व्यू आ रहा है, मतलब जैसे हम एक मोड़ के बाद क्रॉस कर रहे हैं आगे का अलग नज़ारा है। ये देखो इधर का कुछ इस तरह का नज़ारा है, वाह यार।
भाई बहुत खूबसूरत जगह है, मिस मत करना, पूरी वीडियो देखना, अलग से अलग व्यू दिखेगा आपको। तो आज हम पांगी पहुंचेंगे, जहाँ फिर मिंदल माता, टारगेट तो हमारा मिंदल माता का है। देखते हैं जहाँ भी पहुंचेंगे आपको देंगे फुल अपडेट। तो भाई सब कुछ ऐसी चट्टानों को क्रॉस करके हम पांगी पहुंचेंगे। अभी हमने फ़िलहाल सच पास क्रॉस किया है, बट अभी हम डाउन में आ चुके हैं। ये देखो पेड़ों की वादी आ चुकी है। सच पास उतर के नीचे डाउन में आ जाओगे तो आपको नेटवर्क भी मिल जाएगा। अभी मेरे नेटवर्क आ गए हैं इस लोकेशन पे, इससे आगे मुझे लगता है पांगी तक नेटवर्क तो होंगे ही। आगे का पता नहीं, किल्लर केलार का जो वर्ल्ड का डेंजरस रूट है उधर होंगे या नहीं, बट अभी पांगी तक नेटवर्क फुल है। सामने गांव दिख रहा है, ये है पांगी, पांगी विलेज। तो अभी ये ब्रिज क्रॉस करने के बाद काफ़ी खूबसूरत लोकेशन है और रोड भी बड़ी है। बाप रे बाप, रोड खतरनाक है। बस केलाड़ भी मुझे लग रहा है इधर से कम से कम ग्यारह बारह किलोमीटर होगा। पांगी तो हम पहुंच गए, बस एक दो मोड़ क्रॉस करने के बाद पांगी विलेज पहुंच जाएंगे। बट काफ़ी खूबसूरत पुल था, बट डेंजर भी था, डर भी लग रहा था बीच बीच में। मैं इस लोकेशन पे पहुंचा हूँ। केलाड़ मुझे इधर से दस किलोमीटर है, बट मैं आगे मिंदल माता के लिए जाऊंगा, फिर आगे एक चौक आएगा, मुझे वापस आना पड़ेगा। बट आज शायद हमारा स्टे मिंदल माता ही रहेगा और फिर जो भी रहेगा वो आपको बताएंगे। तो अभी हम इस लोकेशन पे पहुंच चुके हैं। ये इधर चौक आया है, ये रहा केलाड़ पाँच किलोमीटर। हम जाएंगे राइट साइड, मिंदल माता भी राइट साइड। फिर आते टाइम हम इसी चौक पे वापस आएंगे मिंदल माता से, और फिर आगे गुलाबगढ़ के लिए जाएंगे मचेल माता के लिए। सच पास चालीस किलोमीटर गो टू। तो ये जो आपको दिख रहा है संसारी नाला, इधर थोड़ा रास्ता ख़राब है बट जाके पता चलेगा। अभी फ़िलहाल मिंदल माता की ओर चलते हैं और फिर देखते हैं जो भी रहेगा वो आपको बताएंगे। जय माता दी।
तो भाई साहब इधर से भी आप अटल टनल के लिए जा सकते हो मिंदल माता से होकर। ये रहा एक सौ पचवंजा चंडीगढ़ फोर नाइन सेवन, मंडी तीन सौ तीन, मनाली एक सौ तिरानवे। मनाली से होके जा सकते हो आप चंडीगढ़। मनाली का इधर से डिस्टेंस है वन नाइन्टी थ्री किलोमीटर। काफ़ी अच्छा गाँव है ये, बट पांगी गांव की डिस्ट्रिक्ट चंबा है, इनको कितना ज़्यादा दूर पड़ता है यार। सच पास तो सच पास वाला रूट तो बस तीन दो तीन महीने के लिए खुलता है, बाकी ऑल ओवर वो बंद ही रहता है। साथ वाले मेरे से काफ़ी पीछे हैं, तो अभी मैं इधर पांगी विलेज में पहुंच चुका हूं। तो इधर देखते हैं, ये कुछ Pangi valley tourist guide map है, देखते हैं क्या क्या लिखा है इस पर। हम पांगी गांव क्रॉस करके आगे आ चुके हैं। ये देख सकते हो आप किलाड़ का रोड है ये। बस इधर से पंद्रह किलोमीटर के बाद मिंदल माता जी का दरबार है। बट अभी ये देख सकते हो आप कितना खतरनाक रूट है ये, बहुत खतरनाक भाई। इन पत्थरों के बीच से गुजर के चलना पड़ता है, ऐसे लगता है कि ऊपर ही आ रहे हैं। बस dangerous road है भाई। और ये किलाड़ का रूट भी बहुत खतरनाक है भाई, ये देखो। तो भाई साहब ये रूट है किलाड़ का, देखो किस तरह का रास्ता है ये। और पत्थर बहुत डरावने हैं भाई, ऐसे लगता है ऊपर आ जाएंगे। अभी मेरे साथ के थोड़ी पीछे हैं, तो इधर किलाड़ रोड पे काफ़ी सुंदर टेम्पल आया है एक, तो पहले मैं इधर होके आता हूँ, तब तक मेरे साथी भी आ जाएंगे। तो मैंने अपनी बाइक ये लगा दी है इधर, तो अभी मैं इस मंदिर में जा रहा हूँ। जय सिद्ध बाबा। तो ये जो मंदिर है ये सिद्ध बाबा जी का मंदिर है, काफ़ी अच्छी जगह पे है ये, किलाड़ रोड पे ही है। तो अभी इधर सिद्ध बाबा के दरबार में जाते हैं और तब तक मेरे साथी आ जाएंगे। बहुत काफ़ी अच्छी लोकेशन है ये देखो, ऊपर ये चट्टाने और इधर सिद्ध बाबा जी का मंदिर। जय सिद्ध बाबा जी। सिद्ध बाबा जी का दरबार है, ये देख सकते हो आप कितनी अच्छी लोकेशन पे है। जय बाबा सिद्ध। तो अभी इधर कोई पुजारी है नहीं, बट हमने दर्शन कर लिए हैं सिद्ध बाबा जी के। तो अभी देखते हैं, रोड पे जाते हैं और आगे रुकता हूँ मैं जहाँ पे अपनी बाइक लगाई है।
तो इधर बोर्ड पे काफ़ी अच्छा लिखा हुआ है, जय सिद्ध बाबा। नाम खरी का जप ले बंदे, नहीं तो पछताएगा, जपना है तो जप ले बंदे, एक दिन मिट्टी में मिल जाएगा। तो अभी हमें मिंदल माता आठ किलोमीटर का करीब रास्ता रह गया इधर से, बट बहुत खतरनाक रास्ता है ये देख सकते हो आप। तो ये जो आगे का रोड जा रहा है ये मनाली कुल्लू की ओर जा रहा है। तो इधर से अभी हम राइट टर्न लेंगे मिंदल माता के लिए और वो ऊपर टॉप पे जाएंगे। अपने मिंदल माता जी का दरबार। तो अभी हम फाइनली इधर पहुंच चुके हैं। ये अपने सारे साथी आ गए हैं। तो इधर अपनी गाड़ी पार्क करेंगे और ऊपर ये सीढ़ियाँ चढ़ के माता के दरबार में जाएंगे। जय माता दी। छः का टाइम हो रहा है। फाइनली हम मिंदल माता के दरबार में पहुंच चुके हैं। जय हो जी, जय हो, जय हो, जय माता दी।